कि आपको पता है कि जुरो बच्चे कैसे पैदा होते हैं, कि आपको पता है जो बच्चे जुरो पैदा होते हैं, उनका सरीर कैसे दुशर से जुड़ा रहता है, या तो सर जुड़ा है गया, तो पेर जुड़ा है गया, तो पैर जुड़ा है गया, तो ये सब क्योश्चन आ हम समझने की कोसिस करते हैं कि जुरुवा बच्चे कैसे पैदा होते हैं तो आपके सामने यह जो दू बच्चे दिख रहे हैं यह भी जुरुवा ही बच्चे हैं ठीक है ना बच्चे दिख रहे हैं यह भी जुरुवा बच्चे हैं ठीक है लेकिन इसमें आप देख रहे हैं है यह लड़की हैRR कभी आप इस बात को लेके चलेंग कि अगर जुरो बच्चे पैदा होते हैं तो तो इसमें या तो लड़का लड़का होगा या तो लड़का और लड़की भी पैदा हो सकता है जैसे माली जो दो बच्चे पैदा हुए तो वो दोनों बच्चे या तो लड़की लड़की होंगी या तो लड़का और लड़की होंगी या तो लड़का और लड़का होंगे ठीक है ना तो इतने टाइप के बच्चे पैदा हो सकते हैं इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें दो बच्चे पैदा हुएं देखिए यह एक बच्चा यह है और एक बच्चा यह बच्चा तो इनक यहां इस बच्चे को देख सकते हैं चुटी बाते हैं आईए हम आगे चलते हैं इन सब चीजे को हम बताएंगे कैसे पैदा होते हैं ठीक है आप यहां आप देखेंगी यहां देख रहे हैं इस बच्चे के पिचारी की दोरों बॉड़ी जुड़ हुए और देखेंगे इनका हाथ भी जुड़ा हुआ देख लेजी हाथ देखें जुड़ा हुआ है तो बचाहिए यह सब भी बच्चे पैदा होते हैं यह एबनॉर्मली पैदा होते हैं इनकी इन देगा तो इनकी मौत हो जाएगी तो कोई चांस ही नहीं बनता है ठीक है ना चलिए आगे हम समझते हैं अब देख सकते हैं कि ơi अब बच्चों का क्या होगा है आप इस देख सकते हैं इसमें आप देखी खेगा है इन दुक्त गडशिए की विच्चों का देखी सर पूरा जुड़ा तो scar यह बैसे कैसे जिन्दा होंगे तो आपको पता है यह बच्चे कैसे जिन्दा रहेंगे आप सिंपली पता है आपको देख रहा है कि इनको यह पाइप लगी हुई है तो यह बच्चे ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकते, क्योंकि आपको इनको पता है, या तो operation से इनका तो फोड़ा सर का पार्ट क्या होगए तूठ नहीं पाया हुँ, इसके वजे से क्या crust जुड़ा होगा है। यह यह पूरा टॉटर हाँ यह स्पाम है और यह मेंल के अंदर बनता है इसका नाम निशान तक नहीं होता है यह स्पाम एक तरह का में गैमेट है और मेल के री डूझीव और गनने बनता है और कहने बननी यह वाला है, छरी और । नृव होता है। इसका नामैशने तक मैं बनता है, ओम वो बोलते है। तो इस पर मैं आपको पहले पता है, यह हुआ है। हुआहरÁ नृशची आदर है। है जो देख सकते हैं आप यह जो देखी यह छantedशी स्पर्म हं यह जाए स्परम है यह स्पर्म है यह वंस से फूरा पूरा टूंटल क्या यह ओम है तो अब यह इस सब्छस से मिलने जा hija तो मेरी हिरत से आपको समझ में आ गया है तो चलते है हम लोग वास्ताव में समझ लेते हैं कि हमने आपको बताया है कि इस्पम हमेशा ओम से मिलने के कोशिस करता है इस्पम हमेशा ओम से मिलने के कोशिस करता है ठीक अब यहाँ देखिए दो ओम है यहाँ एक ओम है तो जब दो ओम से दो इस्पम मिले भाई जब दो ओम है से दो ही स्पम मिलेंगे ना तो उससे दो बच्चे पैदा होंगे क्या वह पैदा होंगे दो बच्चे पैदा होंगे उसको क्या बलेंगे वह जुरुवा बच्चे पैदा होंगे यह लड़का लड़का हो सकता है लड़का लड़की हो सकता है और लड़की लड़की हो सकता है तो तीन बन सकते लेकिन यह एक दूसरे को हूब हो नहीं होंगे ठीक है ना यह similar दूसरे के ज्यादा तर नहीं देखेंगे लेकिन इसमें देखी जब एक ही उम हो और उससे एक ही स्पर मिल रहा हो उससे क्या बन गया हो जाइगोट अब यहीं जाइगोट क्या होगा डिवाइड होगा और जब यहीं जाइगोट डिवाइड करें दो प्रॉ कोई ना कोई ऑर्गन क्या होगा एक दूसरे से चिपका होगा ठीक और अगर यह जाइगोट सही से डिवाइड कर गया तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चा आसानी से पैदा होगा है ना यहीं जाइगोट नहीं टूट पाया सही से और यहीं जूड़ा रहा तो इसमें कोई जो बच्चा कोई भी ओर्गन दोनों बच्चे में जूड़ा रहेगा तो बड़ी उनके पास मतलब की वह जाले मतलब की एबनार्विल्टी समझ लीजिए उसमें कोई न कोई आर्गन उनका एक में रहता है तो बड़ी वह बेपती जनक बात है ऐसा ना होके जिक साथ सब बच्चे बात है तो यह समझ में आया आपको तो इसमें यह दोनों बच्चे बनेंगे अब यह दोनों बच्चे बनेंगे तो यह लड़का या तो यह लड़का यह लड़का होगा या तो यह लड़की यह लड़का लड़की कभी भी नहीं बनते आपको एक बार बता देत कि देखी आपको सिंपली समझा देता हूं ताकि उसे फ्रेटर्नल ट्यून का मतलब होता है इसे डाइज जाइगोड ट्विड़े जब दो ऑम के साथ दो स्पम मिले तो जो उससे बच्चे पैदा होते हैं ना उसको फ्रेटर्नल ट्यून बोलते मतलब वह जुरुआ होते हैं लेकिन हूब नहीं होते हैं अधेनिकल ट्रीन का मतलब होता है कि जब एक स्पम ओंग से मिले और वो क्या बना ले जाइगोड बना ले और वह जाइगोड फिर दो टुकड़े में टूर जाए तो उससे जो बच्चा पैदा हो तो उसको जुरुआ बोलते हैं वह एक दूसरे क तो आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा तो बताइए कैसा लगा आपको यह वीडियो अगर आपके लाप्रद है तो हमारी यूटुब चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें और आपके एक बटन दिया होगा, उस बटन को आप जरूर क्लिक करें, बेल आइकल को जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें, सबसे पहले आपको नोनिफिकेशन जाए, थैंक यू, हसर रहे और मुस्कुराते रहे